कभी हिंदुस्तान पर हकूमत करने वाली मुगल सल्तना दुनिया में सबसे अमीर हुआ करते थे एक समय उनके पास दुनिया की लगबग 25-25 दोलत थी उनके समराजे में यूरोप के सभी समराजे की तुलना में अधिक रतन मोती जैसे खजाने थे वे निर्दई और कुरूर शासक थे उन्होंने हिंदुस्तान को हर तरह से लूटा और कमजोर लोगों को अपना गुलाम बनाया उन्होंने अपनी कूर्णिदिक चालों में फसाकर अन्य समराजों को तबा किया और जो उनके सामने जुकने को त्यार नहीं थे उन्हें युद करने पर मजबूर किया कला के सुकिन मुगल सासकों को फार्शी बगीचे जतने पसंद थे उतने ही वह खूबसूर्थ महिलाओं के भी दिवाने थे मुगल समराजे की गिंती उस दोर के सबसे अमीर समराजों में की जाती थी हिंदुस्तान में मुगल समराजे की स्तापना से पहले के इतिहास को खंगाला जाए तो पता चलता है कि बाबर एक लूटे रहा था उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन वह बारत पर हुकूमत करेगा वह तो हिंदुस्तान लूट मचाने आया था 20 अपरेल 1926 इस्डी को उसकी बिढ़न दिल्ली के सुल्तान इबराहिम लोदी से हुई बाबर यूद जीत गया और उसे उपहार सबरूप पांच बादशाओं का कोस हाथ लगा इसके अलवा उसकी जीत का सबसे बड़ा इनाम पूरा हिंदुस्तान उसके सामने पढ़ा था बरहाल इबरहाइम लोदी के उपर जीत के साथ हिंदुस्तान में मुगल समराज्य इस्तापना हो गई माना जाता है कि हुमायू का उत्रादिकारी अकबर अपने समय में दुनिया की एक चुथाई दोलत का मालिक था मुगल इतिहास में अकबर ही ऐसा एक मातर सासक था जिसने अपने विजे अपिहान के दम पर हिंदूस्तान के बड़े बूबाग पर सासन किया था उसने कई राजपुत सासकों को अपने अदीन कर लिया था लेकिन मेवार के महराना परताब उसके सामने कभी नहीं जुके विसव की चर्चिट टाइमस पतरीका के उनुजार अकबर के सासन काल में हिंदूस्तान का सकर गरेलूत पाल ब्रिटन की महारानी अलिजाबेद के समराजे से कतई कम नहीं था ततकालिन मुगल रैंसेन ब्रिटिस राज गराने से कहीं ज़्यादा शानदर और भव्य था जलाद दिल मुहमद अकबर के समय से लेकर सांजा तक मुगल सल्तनत का दरवार दुनिया बर में सबसे शानदर जगों में से एक था यहाँ विस्व व्यापी और द्रम साही शूनता आम थी सहित्य और चेतर कला की बरमार थी आगरा दिली फतेपुर सीकरी और लाहोर में आलिसान भव्य महल और मजजितें थी दिवार रंगों से सज़े हुए थे बगीचे फवारों से लुआब थे सेवादारी के लिए गुलाम नोकर बरे पड़े थे माना जाता है कि मुगल समराजे की अर्थविवस्ता अकवर के सासन काल के दुरान अपने चरम पर थी और संभावत ताज मेल बनने के बाद इसमें गिरावट आई इस तरह से ठारमी स्ताब्री से लेकर आर्थिक तरक्के के मामले में दुनिया के सबसे बड़ी अर्थविस्ता की रूप में बारत ने चीन को भी पीछे छोड़ दिया था मुगल बात्षा सांजा के पुरवर्टी समराज जांगिर ने साई खजाने में एक बड़ी रकम छोड़ी थी इस कारण मुगल स्तापत्य सेली की भव्य इमारते बनाने में सांजा का हाथ कभी तंग नहीं हुआ बैंक ओफ इंडिया इंगलेंड के रिकोर्ड के अदार पर कहा जाता है कि 1644 इसवी में सहाजानी रूपे की कर्शक्ती आज के बार 3 रूपे से लगबग 500 गुना जादा थी इस इसाब से अगर ताज मेल आज के समय में बना होता तो इसे बनाने में लगबग अर्बो खर्च होते वहीं मैयूर सियासन मुगल काल की सरफ सिर्श कलाकारी थी जिसे बनाने में मजदूरों को लगबग 7 साल लगे थे मयूर सियासन को बनाने में उस दोर के तकरीबन एक क्रोड रुपे खर्च हुए थे जो आज के अर्बों के बराबर हैं एक अंदाजे के अनुसार साजा के सासन काल के दुरान मुगल समराजे के संपत्ती फारस और फ्रांस के पर्ति दवन्दियों की कुल संपत्ती की तुलना में कहीं अधिक थी सन 16-47 में मुगल समराजे के सालाना आए 21 क्रोड रुपे आंकी गई थी उस दुरान उनके शाई खजाने में 60 तन सोना, 1116 तन चांदी, 8 पाउंड हीरे, 1600 पाउंड मोती इसके अलावा ऐसंके जवारारतों का खजाना था हिंदुस्तान के भवे मुगल समराजे की चकाचोंद को देखकर यूरोपिया लोगों की आंक फटी की फटी रह गई ऐसे में उन्होंने अमेरिका की खोज के बाद हिंदुस्तान को अपनी समराजे वादी नीतियों के अंतरकत लाने के प्रयास सुरू कर दिया इस तरह उद्योगिक ब्रिटिस समराजे के उद्याय और उसके हस्ट शेप ने मुगल समराजे को दिरे दिरे पतन की और खिसका दिया इस से एक समय पर बलवती मुगल समराजे ने एक आएक ब्रिटिस समराजे के आगे गुटने टेक दिये आखिर कारुनिस मिस्ताब्दी के मद्य में हिंदूस्तान उप महादीब में मुगल समराजय पूरी तरह से समाप्त हो गया और ब्रिटिस उप निवेस की सुरुआत हो गई आपको मुगल काली नितिहास कैसा लगा अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आप यह वीडियो इंस्टागराम या फेस्बुक पर देख रहे हो तो पैज को फोलो जरूर करें धन्यवाद